औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सादिया सोहेल, आपकी दोस्त, आपकी हमदर्द। असल में अब हम एक दोस्त हमदर्द तो बात पीछे की रह गई है। Now we are a family. अब मुझे तो ऐसे ही लगता है आप लोगों से ना मिलूँ, आप लोगों से बात ना करूँ, मुझे ऐसे लगता है कि जैसे अपनी फैमिली से ना मिलो ना तो एक उदासी, एक लगता है डिस्टेंस आ गया है, एक दूरी आ गई है। तो इसलिए मुझे इस तरह ही की बेचैनी होती है जैसे अपनी फैमिली से बात करने के लिए, अपने ख़ानदान से मिलने के लिए, बिल्कुल वही फीलिंग है। और अल्लाह ताला ये दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत डालता है। और मैं अल्लाह की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ताला इन मोहब्बतों को कायम भी रखे। और मुझे बड़ा अच्छा लगता है, मैं अक्सर बाहर जा रही होती हूँ, पॉलिटिकल मीटिंग्स में होती हूँ, कहीं बैठी होती हूँ, तो लोग पॉलिटिकल के अलावा जब मेरे कहते हैं ना हम आपके वज़ाइफ पढ़ते हैं और आपके वज़ाइफ से ये हो गया आप बेहतर। मैं कि एक बच्ची है, टीवी की एंकर है, मैं नाम नहीं लूँगी, उस बच्ची का इशू था कोई वीज़े का ये वो, उसको मैंने उसने मुझे फ़ोन किया क्योंकि मुझे वैसे भी जानती थी, तो उसने कहीं मेरा चैनल देखा, उसने कहा आपा मैंने ये ये वजीफ़ा पढ़ पढ़ना है तो मैं आप पढ़ सकती हूँ, मेरा ये ये इशू है। मैंने कहा आप ज़रूर पढ़ लो। तो मुझे बड़ी खुशी हुई, आज उसका मुझे फ़ोन आया कि आपा तीन दिन कंप्लीट हुए हैं, चौथे दिन अल्लाह ने जो रास्ते में बंदिशें थीं उसको ख़त्म कर दिया और मेरा प्रोसीजर आगे हो गया। तो जब ऐसी कोई ख़बर आती है, कोई कोई मुझे बताता है कि उसकी मुश्किल का हल हो गया है, और मैं आपको बार बार बता दूँ, मुश्किल का हल सिर्फ़ मेरे अल्लाह के पास है, सिर्फ रब्बुल इज़्ज़त करते हैं। ना मेरी कोई औकात है, ना मेरी कोई हैसियत है, मैं सिर्फ एक मेरे ज़ुबान ज़रिया बनती है कि जो मैं कुछ पढ़ती हूँ या मेरे इल्म में कोई चीज़ आती है तो मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ। कलाम है अल्लाह का, पढ़ा आपने अकीदत और मोहब्बत के साथ और यकीन के साथ, तो मेरा रब कैसे ना सुने, कैसे ना राज़ी हो। तो इसलिए इसमें मेरा कोई क्रेडिट नहीं है, ये क्रेडिट सारा मेरे रब्बुल इज़्ज़त का, हमेशा जो सबकी सुनता है, और कलाम पाक का है, और आपका जो आप उस पर खलूस से, नीयत से पढ़ते हैं, इत्तिक़ाद से पढ़ते हैं, ईमान से पढ़ते हैं। तो अल्लाह ताला आप सबकी मुरादें पूरी करे। अच्छा, आपने देखा होगा कि मेरे एक वजीफ़े में आपने सुना होगा कि मैंने बारहा कहा कि फ़र्ज़ नमाज के बाद आप लोग आ, एक बार आयतल कुर्सी, तीन बार ग्यारह बार सूरह इखलास, ग्यारह बार सूरह नास और ग्यारह बार सूरह फ़लक पढ़ लिया करें। इससे ये है कि ये तमाम, और ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल है, जब उन पर जादू हुआ तो उन्होंने किया। लेकिन जब मैंने थोड़ी सी तहकीकात की तो मुझे आज उसका Eid Ul Azha के उससे भी एक बहुत ज़बरदस्त उस पर मुझे एक मिला कि उस इसी अमल को थोड़ा सा डिफरेंट करके अगर हम Eid Ul Azha के दूसरे दिन ज़ोहर की नमाज़ के बाद और असर की नमाज़ से पहले, Eid Ul Azha के दूसरे दिन हम ज़ोहर की नमाज़ के बाद और असर की नमाज़ से पहले बारह रकत नफिल हैं, बारह रकत नफिल हैं। और जब हम अल्हम्दो शरीफ पढ़ते हैं उसके बाद हमने यही अमल करना है, एक बार आयतल कुर्सी, तीन बार ग्यारह बार सूरह इखलास, ग्यारह बार सूरह नास, ग्यारह बार सूरह फ़लक। लेकिन हमने ये दो दो नफिल करके पढ़ने हैं, बारह की नीयत इकट्ठे नहीं करनी या चार की नीयत नहीं करनी, हमने दो दो नफिल की नीयत करके नीयत बांधनी है। और अल्हम्दो शरीफ के बाद एक बार आयतल कुर्सी, एक ग्यारह बार सूरह इखलास, ग्यारह बार सूरह नास, ग्यारह बार सूरह फ़लक, और हमने इस तरह बारह नफिल पूरे करने हैं असर से पहले। आप इसकी अगर बरक़ात सुन लें, आप इसके अगर दुनिया का हर किस्म का बदतरीन काला जादू, अमलियात, घर में कोई ऐसी चीज़, बुरी चीज़ के असरात, रिज़्क़ में रुकावट, जो मसाइल, औलाद में रुकावट, बीमार रहते हैं आप, मुफलिसी है, ये तमाम मसले जो है ना आपके, ये एक साल में एक बार ये अमल है और कोई इतना मुश्किल अमल नहीं है। ये कुछ ही आ, मतलब ज़ोहर से असर के दरमियान मेरा ख़्याल में हार्डली आधा घंटा भी नहीं लगेगा इस अमल को करते हुए, दो दो रकत करके आप करें। रवानगी होती है, ये तीनों कुल तो हमारी ज़ुबान पे बहुत रवां हैं और आयतुल कुर्सी भी बहुत रवां है, तो आप फिर इसके समरात कीजिएगा, देखिएगा अपने ऐसे लगेगा आपके ऊपर से ना ऐसे बलाएँ झड़ रही हैं, चीज़ें जो काली पर्दे से पड़े हुए थे वो ऐसे छट रहे हैं, क्योंकि ये मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं हैं जो उन्होंने हुक्म किया है, ये उनका फरमान है। आपको मैं तरीका एक बार फिर बता दूं, Eid Ul Azha के दूसरे दिन ज़ोहर और असर के दरमियान, ज़ोहर के बाद और असर से पहले बारह रकत जो आपने दो दो रकत करके पढ़नी है, और अल्हम्दो शरीफ के बाद एक बार आयतुल कुर्सी, ग्यारह बार सूरह इखलास, ग्यारह बार सूरह नास, ग्यारह बार सूरह फ़लक।
ये आपने बारह रखते ऐसे पढ़नी है और उसके बाद अपने रब्बुल इज़्ज़त से जो चाहे, जो तंगी परेशानी है वो आपने मांगना है। आप मांगे ना मांगे, इस दुआ का, इस अमल का, इस वजीफ़े की इतनी ताकत है कि आपके सारे मसले इंशाअल्लाह ताला हल होंगे और आप कमाल देखेंगे मेरे रब की शान का।